अगर आपका पेपर टू में टारगेट है 80 प्लस एमसीक्यूज़ का, तो डेली वीडियो पीडीएफ नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के लिए ज्वाइन करिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप। तो नीचे दिए गए नंबर पे अभी हमें कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप करिए।
ऐतिहासिक युग कौन सा है? ये कौन सा युग है? ये वो युग है जहाँ पे कोई राजा महाराजा नहीं थे, कोई कुछ नहीं था। तो इस इतिहास का हमें पता कैसे चला? इसका हमें पता चला टूल से, यानी कि जो उपकरण उस समय जो इस्तेमाल होते थे, जैसे देखिए खुदाई करते समय मिट्टी के बर्तन निकले, कुछ पत्थर के हथियार निकले, कुछ ऐसी चीज़ें निकली जिससे हमें इस युग का पता चला। यानी कि राजा महाराजा नहीं थे तो जो उपकरण थे उससे हमें प्रागैतिहासिक काल का या युग का पता चला। तो ये, ये वो कंडीशन है जब जो प्राचीन इतिहास है उससे पहले वाला युग, यानी कि जो प्राचीन इतिहास है उससे पहले वाला युग है उसे प्रागैतिहासिक युग कहा जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये पूर्व इतिहास का विचार मुश्किल से 200 साल पुराना है। देखिए 200 साल पुराना है, 200 साल पुराना कैसे है पूरा जानते हैं। देखिए इतिहास से पहले का शब्द है यह 1833 में एम टर्नल द्वारा इस्तेमाल किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा है कि जो प्रागैतिहासिक युग जो शब्द है, यानी कि जो Pre History या प्रागैतिहासिक जो वर्ड है, जो शब्द है, ये सबसे पहले 1833 में इस्तेमाल किया था एम टूर्नल ने। डॉक्टर प्रीमोसेक, यहाँ पे प्रिमरोज भी आ सकता है, प्रोमोसेक भी है, प्रिमरोज जो है उन्होंने 1842 में कर्नाटक में लिंगसगुर नामक स्थान पर प्रागैतिहासिक औजार की खोज करके भारतीय पूर्व इतिहास को फिर से परिभाषित किया। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा यहाँ पे ये है कि देखिए जो प्रागैतिहासिक जो शब्द है वो सबसे पहले एम टूर्नल ने इस्तेमाल किया 1833 में। फिर इसके ठीक 9 साल बाद डॉक्टर प्रीमोसेक ने या डॉक्टर प्रिमरोज ने कर्नाटक के लिंगसगुर नामक स्थान पर जो प्रागैतिहासिक औजार थे, यानी कि जो Pre History या प्रागैतिहासिक समय के जो औजार थे, जो पत्थर, जिसमें पत्थर के चाकू और तीर के सिर, तीर के सिर क्या है, जो तीर का होता है, जो जो त्रिकोण वाला जो हिस्सा होता है, जो आगे वाला, ठीक है, वो मिले थे, उससे इस प्रागैतिहासिक युग का पता लगाया जा सका। यानी कि ठीक आज से 200 साल पहले प्रागैतिहासिक जो चीज़ें हैं उनका, उनकी खोज की गई, इससे इस युग का पता चला। तो इसका शब्द दिया था एम टोनल ने, तो इसके जो औजारों की खोज की थी वो की थी डॉक्टर प्रिमरोज ने 1842 में कर्नाटक के लिंगसगुर नामक स्थान पर। अब देखिए यहाँ पे आया है कि रॉबर्ट ब्रूस एक अन्य व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीय प्रागैतिहासिक के बारे में हमारे ज्ञान को समृद्ध किया, जब उन्होंने दक्षिण भारत में बड़ी संख्या में प्रागैतिहासिक स्थलों की खोज की और पाषाण कलाकृतियों का संग्रह किया।
अब देखिए इन दोनों के अलावा जो रॉबर्ट ब्रूस थे वो कौन थे? वो वो थे जिन्होंने प्रागैतिहासिक जो Pre History है, जो प्रागैतिहासिक युग है, जो काल है, उसके बारे में हमें और ज़्यादा नॉलेज प्रदान की। क्योंकि देखिए कि सबसे पहले जिन्होंने वर्ड दिया, फिर उसके बाद प्रिमोसेक या प्रिमरोज ने उसकी खोज की, तो रॉबर्ट ब्रूस ने प्रागैतिहासिक स्थलों की बहुत ज़्यादा खोज की, जगह जगह पर खोज की, जिससे हमें पाषाण युग की कलाकृतियाँ और मिली। आप देखिए कि अगर किसी जगह पर प्रागैतिहासिक चीज़ के बारे में जैसे कोई खुदाई हो गई तो उसे जारी रखा गया, तो जगह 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 पे इतनी खोज कर दी गई कि हर जगह से जो साउथ इंडिया है, हर जगह से तकरीबन वहाँ से प्रागैतिहासिक युग के उपकरण निकलने लग गए, जिससे क्या है कि हमारा जो ज्ञान है वो और समृद्ध होता गया। तो सिंपल कहने का ये मतलब है कि रॉबर्ट ब्रूस ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने प्रागैतिहासिक जो चीज़ें हैं उसको बहुत ज़्यादा खोजा और उसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा ज्ञान दिया। ये शुरुआती प्रयास भारत को दुनिया के प्रागैतिहासिक मानचित्र पर नहीं रख सकते। अब देखिए ये जो शुरुआती प्रयास थे, यानी कि शुरुआती प्रयास कौन से थे कि कभी किसी ने आके जो है, कभी किसी ने आके खोज की, फिर कभी किसी ने आके खोज की। तो वो देखिए कि जो शुरुआती प्रयास थे, शुरुआती प्रयास क्या है कि जब, जब कुछ समय में थोड़ी-थोड़ी जगह पर प्रागैतिहासिक जो चीज़ें हैं उनका पता लगाया जा सकता था। अब देखिए इन्हें हम वर्ल्ड के जो मैप पर नहीं रख सकते थे, पर लेकिन 1921 में सर मॉर्टिमर व्हीलर के प्रयासों के परिणाम स्वरूप भारत के संपूर्ण पूर्व ऐतिहासिक संस्कृति अनुक्रम के बारे में ज्ञान हो गया, जिसने भारत को प्रागैतिहासिक के विश्व मानचित्र पर धूमिल कर दिया। अब देखिए ऐसा है कि देखिए वर्ल्ड में भी प्री हिस्टोरिक पीरियड है, ठीक है, इंडिया में प्री हिस्टोरिक पीरियड है। जब इंडिया में प्री हिस्टोरिक यानी कि प्रागैतिहासिक युग की जब शुरुआत की गई, ठीक है, यानी कि इंडिया में जब, जब भारत में प्रागैतिहासिक युग था, जब इसकी खोज की गई तो उसे जो वर्ल्ड का जो प्रागैतिहासिक है, ठीक है, तब उसे मान्यता प्राप्त नहीं थी। तो sir Mortimer sir Mortimer Wheeler एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के प्रागैतिहासिक को दुनिया के प्रागैतिहासिक जो मैप है, जो मानचित्र है, उसे उसमें रखवा दिया, ठीक है। जैसा कि शुरुआती आदमी का संबंध है, शुरुआती आदमी क्या है कि जब देखिए कि इंसान दुनिया में पहली बार आया था या दुनिया में इंसान की जब उत्पत्ति थी, उसके बारे में यहाँ पे हम पढ़ते हैं प्रागैतिहासिक काल में। पूरे उपमहाद्वीप में प्रारंभिक जीव मानव का कोई जीवाश्म नहीं मिला, लेकिन उसकी उपस्थिति का संकेत लगभग ढाई लाख ईसा पूर्व के पत्थर के औजारों से है। अब देखिए ऐसा है कि दुनिया में आदमी की शुरुआत, जो व्यक्ति है उसकी शुरुआत कब हुई थी, इसका कोई भी प्रमाण नहीं मिलता, पर इससे यह संकेत लगाया जा सकता है कि जो व्यक्ति है दुनिया में पहली बार वो ढाई लाख ईसा पूर्व आया था। क्यों? क्योंकि देखिए उस समय जो पत्थर के औजार थे तब वो मिले थे, यानी कि आज से अगर ढाई लाख साल पहले हम कैसे कह सकते हैं कि वहाँ पे इंसान था, हम इस आप बात से पता लगा सकते हैं कि वहाँ पे पत्थर के औजार थे। अब देखिए जो पत्थर के औजार हैं वो तो व्यक्ति बनाएगा अपने इस्तेमाल के लिए, इसका मतलब अगर वहाँ पे व्यक्ति के बारे में कोई इसका कंकाल नहीं मिला, कोई कुछ नहीं मिला, कोई इसका सबूत नहीं मिला, पर उसके पत्थर के जो औजार पाए गए, इससे ये पता लगाया जा सकता है कि जो वो पत्थर के औजार थे वो व्यक्ति ने बनाए थे, वो आदमी ने बनाए थे, जिससे ढाई लाख ईसा पूर्व जो आदमी वहाँ मौजूद हो सकता था। तो भारत में मानव गतिविधि के शुरुआती निशान दूसरे हिम नदी काल में, यानी कि ये कौन सा दूसरा हिम नदी कौन सा, देखिए सबसे पहले क्या था, आइस एज आ गया था। जो इंसान था उसकी जो आबादी थी, उसकी जो जनसंख्या थी, उसकी ना बढ़ने का सबसे कारण यह था कि उस समय हिम युग था, हिमनद युग था, यानी कि आइस एज था। ठीक है, ठंड इतनी ज़्यादा थी कि इंसान गुफा के अंदर रहता था, बाहर निकलता नहीं था, जिससे उसकी जो जनसंख्या थी वो बहुत कम थी, तो इसलिए जनसंख्या बढ़ नहीं पाई। ठीक है, यानी कि जो भारत है, भारत में जो मानव गतिविधि है उसके जो शुरुआती निशान है वो कहाँ से मिले, वो दूसरे हिम नदी काल में मिलते हैं। ठीक है, वो मिलते हैं चार लाख से दो लाख ईसा पूर्व के बीच में, यानी कि चार लाख से दो लाख ईसा पूर्व की बात करें तो इसके बीच में क्या है, इसमें भारत में जो मानव गतिविधि है उसके शुरुआती निशान मिलते हैं। अब देखिए, अपनी पहली उपस्थिति से लगभग तीन हज़ार ईसा पूर्व में मनुष्य ने विभिन्न उद्देश्यों के लिए केवल पत्थर के औजारों का उपयोग किया। अब देखिए क्या था कि इनकी पहली उपस्थिति, यानी कि जब इंसान आया था तो उसने, आप ये मान के चलिए कि तीन हज़ार ईसा पूर्व जो है मानव ने अपने विभिन्न उद्देश्यों के लिए, इनके विभिन्न कार्यों के लिए केवल पत्थर के औजारों का ही उपयोग किया था। ठीक है, क्योंकि देखिए आजकल क्या है, हर जगह उस समय देखिए कि लोहे का प्रयोग तो हुआ नहीं था, उसका तो प्रयोग हुआ था बाद में, लेटर वैदिक पीरियड यानी कि उत्तर वैदिक काल में हुआ था, है ना, तब तो पत्थर ही थे। तो उस समय देखिए कि मानव जब विभिन्न उद्देश्य करता था, जब उसने शिकार करना था या कुछ भी करता था, तब वो पत्थर के औजारों का इस्तेमाल करता था। उपकरण खनन परंपराओं के आधार पर इस अवधि के इसलिए पाषाण युग के रूप में जाना जाता है। अब देखिए पाषाण युग, पाषाण का क्या मतलब है, ठीक है, पाषाण का मतलब होता है पत्थर, यानी कि पत्थर युग, पत्थर युग या पाषाण युग एक ही बात है। ठीक है, पूरा पाषाण युग यानी कि बहुत पुराना, ठीक है, बहुत पुराना पाषाण युग, पाषाण का मतलब होता है पत्थर। ठीक है, तो इस अवधि यानी कि जब इंसान तीन हज़ार ईसा पूर्व है, आप देखिए कि ढाई लाख से दस हज़ार ईसा पूर्व के बीच में ये सारा ही है जो वो पूरा पाषाण युग है, जिसमें आदि मानव के बारे में आपको बताया गया तकरीबन यहाँ पे। अब देखिए, और संपूर्ण पाषाण युग की संस्कृति को तीन मुख्य चरणों में बांटा गया है, यानी कि अर्थात पैलेोलिथिक, यानी कि English में कहते हैं पैलेोलिथिक, यानी कि हिंदी में से कहते हैं पुराना पाषाण युग या पूरा पाषाण युग या प्रारंभिक पाषाण युग, तो मिसोलिथिक यानी कि मध्य पाषाण युग, और हिंदी में कह, और तीसरा है नव पाषाण युग यानी कि नियोलिथिक। तो इंग्लिश में बात करें तो पैलोलिथिक, ठीक है, तो हिंदी में बात करें तो प्रारंभिक पाषाण युग। तो सिंपल सी बात है कि इसको हम तीन भागों में देख सकते हैं, पाषाण, पूरा पाषाण युग, मध्य पाषाण युग और नव पाषाण युग, ठीक है। तो इसमें क्या क्या हुआ था, आइए पूरा चलते हैं, सभी को एक एक करके हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए, पूरा पाषाण युग, पूरा पाषाण युग जो है वो कब से कब तक है, ढाई लाख से दस हज़ार तक है, ईसा पूर्व तक है। देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे कोई भी सन याद नहीं करना, क्योंकि देखिए विभिन्न जो किताबें हैं, अलग-अलग प्रकार की जो किताबें हैं, वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अलग-अलग प्रकार से वहाँ पे कालक्रम दिया हुआ है। तो आपको बिल्कुल भी चिंता की ज़रूरत नहीं है, आपको एग्जाम में कभी नहीं पूछेंगे ये, ठीक है, इसलिए। तो फ्रेंड्स देखिए, पूरा पाषाण युग की शुरुआत है उस समय से हुई जब सबसे पहले आदमी ने पत्थर के औजार बनाने की कला सीखी। यानी कि अगर हम पूरा पाषाण युग की बात करते हैं कि ये कब स्टार्ट हुआ था, ये तब से माना जाता है जब आदमी ने पत्थर के औजार बनाने शुरू कर दिए थे, ठीक है। जल्द से जल्द आदमी की सबसे बड़ी उपलब्धि उसके सीखने का पता लगाया जा सकता है कि कैसे एक भाला और आग बनाने के लिए उसने ये बनाया। देखिए, जल्द से जल्द आदमी की सबसे बड़ी उपलब्धि यानी कि पहले उसने पत्थर के हथियार बनाए, पत्थर के हथियार बनाने के बाद फिर उसने क्या किया, उसने एक बड़ी कला सीखी। कला से क्या सीखी, उसने आग, जो आग की खोज कर ली और एक भाला बना लिया, ठीक है। भाला होता है ना जो, उसने पत्थर का भाला बनाया जिससे आसानी से शिकार किया जा सके, और साथ में उसने आग की खोज कर ली, ठीक है। तो सबसे पहले आपसे यही क्वेश्चन पूछेंगे एग्जाम में, बताइए कि आग की खोज जो है वो कब हुई थी, वो पूरा पाषाण युग में हुई थी, ठीक है। आपको बताइए आग की खोज कब हुई थी कि उसने दो जो पत्थर हाथ में पकड़े हुए थे उसको आपस में टकराने से उसमें से चिंगारी निकली जिससे आग की खोज हो गई, ठीक है। भारत में पूरा पाषाण युग प्लीस्टोन, प्लीस्टोनोसीन काल या हिमयुग में विकसित हुआ था। यानी कि भारत में जो पूरा पाषाण, देखिए फ्रेंड्स ऐसा है कि जो पाषाण युग है वो पूरी दुनिया में भी है। जैसे Ancient History यानी कि जैसे प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन और आधुनिक इतिहास पूरी दुनिया का है, वैसा ही इंडिया का भी भारत में भी है, ठीक है। या सिंपल सी बात करें कि अगर हम प्राचीन, मध्यकालीन या आधुनिक इतिहास इंडिया भारत में पढ़ते हैं तो बाहर के देश में ऐसा है। तो इसी से ये पता चलता है कि जैसे हम पूरा पाषाण युग भारत में पढ़ रहे हैं तो बाहर के देश यानी कि फॉरेन कंट्रीज़ में भी, वर्ल्ड में भी पूरा पाषाण युग है। अब देखिए यहाँ पे बात करेंगे भारत में जो पूरा पाषाण युग है वो प्लीस्टोनोसिन काल या हिम युग में विकसित हुआ था, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बताइए कि जो पूरा पाषाण युग है, जो काल है, वो कब विकसित हुआ था, वो हुआ था हिम युग में।
गंगा और सिंधु के जलोढ़ भागों को छोड़कर व्यवहारिक रूप से भारत के सभी हिस्सों में फैल गया। अब देखिए जब ये पूरा पाषाण युग था, ठीक है, ये कहाँ का फैला था कहाँ का नहीं था। देखिए गंगा और सिंधु का इलाका यानी कि इंडस वाला इलाका छोड़ दे, ठीक है, इंडस वाला जो एरिया छोड़ दे वहाँ, और गंगा वाला एरिया छोड़ दे वहाँ, अगर हम इन दोनों को छोड़ दें तो भारत के सभी भागों में ये पूरा पाषाण युग था। ठीक है, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बताइए कि पूरा पाषाण युग था वो किन दो जगह पे नहीं था, गंगा और सिंधु। ऐसे एग्जाम में ट्रिक से क्वेश्चन पूछेंगे तो हम आपको आसानी से कराएंगे, तो आप प्लीज़ वीडियो को अच्छे से करिए और जिन्होंने ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो नोट्स बनाते जाइए। ठीक है, जो ग्रुप ज्वाइन किया है उसे उन्हें हम पीडीएफ दे देंगे, जो नहीं ज्वाइन किया है वो साथ साथ नोट्स बनाते जाइए, उनकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। देखिए भोजन एकत्रित करना और शिकार करना इस चरण के लोगों का मुख्य व्यवसाय था, यानी कि जो ये चरण था इस चरण के लोगों का मुख्य कार्य क्या था, भोजन एकत्रित करना और शिकार करना। अब देखिए इंसान क्या करता था कि शिकार करता था, जिससे वो और साथ में क्या था, पेड़ों से कंदमूल खाता था। और पूरा पाषाण पुरुषों ने अपने मृत शरीर को लपेटने के लिए जानवर की खाल का उपयोग करना सीखा। अब देखिए जैसे कोई इंसान डेड हो जाए, किसी की मृत्यु हो जाए, तो उसके लिए क्या करते थे कि शिकार करके जो जानवर की जो चमड़ी थी, जो खाल होती थी, उसको निकाल के उसमें आदमी के जो मृत शरीर को उसमें लपेट दिया जाता था। ठीक है, तो देखिए सिंपल सी यहाँ पे ये बात करते हैं कि अगर उसने मृत शरीर को लपेटना होता था तो वो जानवरों की खाल का इस्तेमाल करता था, तो अगर उसे भोजन वगैरह एकत्रित करना था तब भी वो शिकार पर ही निर्भर रहता था। ठीक है फ्रेंड्स, तो पेड़ों से कंदमूल भी वो खाता रहता था। इस अवधि के दौरान मनुष्य ने अपरिमार्जित खुरदरे पत्थर के उपकरणों का उपयोग किया और गुफाओं में रॉक शेल्टरों में रहा। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि जो इस दौरान मनुष्य रहता कहाँ था, मनुष्य रहता था रॉक शेल्टर यानी कि गुफाओं के अंदर। ठीक है, यानी कि मनुष्य जो शुरुआती दौर था वो रहता था गुफाओं के अंदर और खुरदरे पत्थर उपकरण का इस्तेमाल करता था, यानी कि जो उसने पत्थर के जो हथियार बनाए थे, जो उपकरण बनाए थे अपने विभिन्न कामों के लिए, तो वो, वो इतने ज़्यादा ये देखिए कि नुकीले नहीं थे, ठीक है, वो खुरदरे थे, यानी कि उसी, उसकी कोई शेप नहीं थी। ठीक है, यानी कि जो उसने उपकरण बनाए थे उसकी कोई शेप नहीं थी, कोई ऐसे नहीं थे, वो खुरदरे पत्थर थे और वो गुफाओं के अंदर रहता था। उन्हें कृषि, आग, किसी भी सामग्री के बर्तनों का ज्ञान नहीं था। अब देखिए उन्हें ना तो कृषि का ज्ञान था, ना किसी भी आग की जो सामग्री है उसे किसी का ज्ञान नहीं था, और मुख्य रूप से हाथ की कुल्हाड़ियाँ, क्लीवर, हेलीकॉप्टर ब्लेड, यहाँ पे फ्रेंड्स चॉपर आएगा, ठीक है, यहाँ पे क्लीवर से हेलीकॉप्टर लिखा हो गया, ये तो गलत है, यहाँ पे, यहाँ पे चॉपर आएगा, चॉपर, ठीक है, इसको सही कर लेना आप।
ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ठीक है, चॉपर आएगा यहाँ पे। अब देखिए मुख्य रूप से हाथ की कुल्हाड़ियों, क्लीवर्स और चॉपर, ब्लेड, स्क्रैपर्स और ब्यूरो का इस्तेमाल देखिए इस्तेमाल करता था। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे वो किसका इस्तेमाल करता था, यहाँ पे वो इस्तेमाल करता था, ठीक है, यहाँ पे वो किसका इस्तेमाल करता था, यहाँ पे वो उसे कृषि का ज्ञान नहीं था, उसे आग का ज्ञान नहीं था, उसे हाथ की कुल्हाड़ियाँ जो उसने हाथ से बनाई रखी थी, जो उसने चॉपर बना रखे थे, जो उसने चाकू बना रखे थे, ठीक है, उसका वो इस्तेमाल करता था, ठीक है। उनके उपकरण एक कठोर चट्टान से बने थे। अब देखिए जो उसने पत्थर के जो हथियार बनाए थे वो एक कठोर चट्टान से बने हुए थे कि ताकि वो पत्थर जल्दी से टूट ना जाए। तो उसे क्या कहा जाता था, उसे कहा जाता था कार्टजाइट कहा जाता था। कार्टजाइट का क्या मतलब है कि जिस चट्टान यानी कि जिस पत्थर से जब इंसान ने अपने उपकरण बनाए थे उसे कार्टजाइट कहा जाता था, और इसलिए पूरा पाषाण पुरुषों को कार्टजाइट मैन भी कहा जाता है। अब देखिए पूरा पाषाण युग है, उसके जो इंसान है, जो पुरुष है, उसे कार्टजाइट मैन कहा जाता था, क्योंकि देखिए उसने पत्थर के हथियार बनाए थे जिसे कार्टजाइट कहा जाता था, और पत्थर से हथियार बनाने वालों को कार्टजाइट मैन कहा जाता था। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बताइए कि कार्टजाइट जो मैन है वो किसे कहा जाता था, पूरा पाषाण युग के व्यक्ति को या पुरुषों को। देखिए इस चरम के अंतिम में होमोसेपियन दिखाई दिया, पूरा पाषाण व्यक्ति नेग्रिट जाति का था। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात है कि जो इंसान था, ठीक है, जो इस चरण में जो इंसान था वो किस प्रजाति का था, वो होमोसेपियन प्रजाति, वो नेग्रिट जाति का था, तो उसे होमोसेपियन। देखिए फ्रेंड होमोसेपियन है क्या यहाँ पे, जो ह्यूमन है, जो इंसान है, ठीक है, तो उसकी जो प्रजाति है वो होमोसेपियंस है, तो व्यक्ति नेग्रिट जाति का था। नेग्रिट क्या है कि देखिए ये माना गया है कि जो इंसान की जो उत्पत्ति है वो साउथ अफ्रीका यानी कि अफ्रीका देश से हुई है, यानी कि जब दुनिया में पहली बार इंसान आया था वो अफ्रीका से आया था, अफ्रीका में नेग्रिट जाति के हैं, तो इसी से पता चलता है कि जो पूरा पाषाण व्यक्ति था वो निग्रो जाति का था या नेग्रिट जाति का था, ठीक है। तो उसकी जो प्रजाति थी उसे होमोसेपियन कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पे एक और मैं आपसे एक, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ। देखिए बंदर से बने हैं इंसान, ठीक है, जब बंदर से इंसान बने थे वो अपने चार पैरों से दो पैरों तक चलने लग गया, ठीक है। तो पहली बार दो पैरों पे चलने वाला जो इंसान था उससे उसे क्या कहा गया, उसे कहा गया होमो इरेक्टस। आप लिख लें यहाँ पे होमो इरेक्टस कहा गया, ठीक है। दो पैरों पे चलने वाला इंसान को होमो इरेक्टस कहा गया, और उसकी जो प्रजाति थी उसे होमो सेपियंस कहा गया। उसकी जो जाति थी वो नेग्रिट जाति थी, क्योंकि सबसे पहले इंसान दुनिया में अफ्रीका से आया था। तो धीरे धीरे देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम बात करते हैं हम देखिए सर रॉबर्ट ब्रूस ने अठारह में क्या किया, मद्रास के पास पहली बार पूरा पाषाणकालीन पत्थर के उपकरण की खोज की। अब देखिए अठारह में रॉबर्ट ब्रूस जो थे, रॉबर्ट ब्रूस फुट ने अठारह में मद्रास के पास यानी कि तमिलनाडु, ठीक है, उसके पास जो है वो पूरा पाषाण पूरा पाषाण जो कालीन है, जो पत्थर है, उसके उपकरण की खोज की। यानी कि उस समय जो पत्थर के उपकरण बनाए जाते थे उसकी खोज की थी सर रॉबर्ट ब्रूस फुट ने अठारह सौ तिरसठ में मद्रास के पास। अब देखिए भारतीय पूर्व इतिहास की खोज को टेरा और पैटरसन के तहत उन्नीस सौ पैंतीस में येल कैम्ब्रिज अभियान के बाद बढ़ावा मिला। अब देखिए जो भारतीय जो पूर्व इतिहास है उसकी जो खोज है उसे जो टेरा और पैटरसन है उसके तहत क्या है, जो येल कैम्ब्रिज है, ठीक है, येल कैम्ब्रिज है उन्नीस सौ पैंतीस में उसके अभियान के बाद बढ़ावा मिला। यानी कि भारत में क्या था, लगातार क्या हो रहा था, यहाँ पे प्राग इतिहास काल के उपकरणों की खोज होती जा रही थी, होती जा रही थी, तो जिसे उन्नीस सौ पैंतीस में बढ़ावा मिल गया। किसे बढ़ावा मिला? टेरा और पैटरसन के तहत। अब देखिए खोज क्या थी यहाँ पे, मेन खोज थी आग की, यानी कि पूरा पाषाण युग में आग की खोज हो चुकी थी। महत्वपूर्ण स्थल देखिए कौन सा है, सोहन घाटी पाकिस्तान। अब देखिए पूरा पाषाण जो काल है उसके जो स्थल है वो महत्वपूर्ण कौन से हैं, देखिए सोहन घाटी है ये पाकिस्तान में है, ठीक है। ये सोहन घाटी जो मान के चलिए कि ये सोहन घाटी जो है ये पाकिस्तान में, ये एक नदी का नाम है यहाँ पे, ये उत्तरी पाकिस्तान में नदी का नाम है ये। भीमबेटका जो है भोपाल में है, ठीक है, मध्य प्रदेश में। गोदावरी घाटी जो है, ठीक है, जो गोदावरी नदी है, गोदावरी वैली जो है महाराष्ट्र में, नर्मदा घाटी मध्य प्रदेश में, तुंगभद्रा जो है वो कर्नाटक में, कर्नाटका में। यहाँ की यानी कि यहाँ पे क्या है, पूरा पाषाण काल के जो महत्वपूर्ण ये स्थल है। अब देखिए पैलेोलिथिक चरण को यानी कि पूरा पाषाण युग को क्या है, क्या था यहाँ पे लोअर पैलेोलिथिक, ठीक है, इसे तीन भागों में बांटा गया, लोअर पैलेोलिथिक, मध्य पूरा पाषाण या मिडल पैलेोलिथिक और ऊपरी पैलेोलिथिक चरण, ठीक है, अपर पैलेोलिथिक, ठीक है, इसे भागा भागों में बांटा गया। अब देखिए पैलेोलिथिक यानी कि अगर हम बात करें पूरा पाषाण युग की तो वो ढाई लाख से दस हज़ार के बीच में है, तो इसे तीन भागों में बांटा गया, ठीक है, पहले लोअर, फिर मिडल, फिर बाद में क्या अपर, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि निचला, मध्य और और ऊपरी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बात करते हैं कि लोअर पैलेोलिथिक यानी कि जो निचला चरण था पूरा पाषाण युग का, वहाँ पे क्या था, ये कौन सा समय था, ये था ढाई लाख से एक लाख समय के बीच, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, कुल्हाड़ियाँ हैं, चॉपर्स हैं, ठीक है, चॉपिंग टूल हैं, तो काफ़ी कुछ यहाँ पे मिला है। यानी कि जो मुख्य रूप से जो हाथ से बनाए गए जो पत्थर के जो हथियार थे उसका यहाँ पे प्रमाण मिला है, ठीक है। तो चॉपर वगैरह मिले, चाकू वगैरह काफ़ी कुछ मिला पत्थर का। तो और बर्फ़ के युग से अधिक के अधिक भाग को कवर करता है। देखिए जो आइस एज की हमने बात की थी कि इंसान की जो जो जनसंख्या बढ़ने पर आइस युग के कारण, क्योंकि वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा थी, तो जो निचला, जो यानी कि लोअर, जो पूरा पाषाण युग है, उस समय में देखिए, उस समय में क्या था, उस समय बर्फ़ का युग था। अगर हम बात करें ढाई लाख से दस हज़ार ईसा पूर्व के बीच में, तो ढाई लाख से एक लाख का जो समय था, उस समय क्या था, उस समय बर्फ़ का युग था। ठीक है, इस अवधि में जलवायु कम आर्द्र हो गई। देखिए, मध्यम पाषाण युग के उपकरण जो है वो फ्लैग उद्योगों पर आधारित थे। उसके बाद ऊपरी पैलियोलिथिक चरण में दफन और स्क्रैपस और एक गर्म और कम आर्द्र जलवायु की विशेषता है। देखिए, अगर हम बात करें यहाँ पे कि हमने यहाँ पे देखा ना ऊपर की तीन भागों में बांटा गया कि लोअर यानी कि निचला मध जो पूरा पाषाण युग था उसमें क्या था, बर्फ़ युग था। फिर मिडल वाला आया, उसमें थोड़ी गर्मी कम और उसमें ठंड कम होती गई। फिर जो ऊपरी यानी कि जो अपर, जो मध्य पाषाण युग था उसमें क्या था, उसमें थोड़ी थोड़ी गर्मी आनी स्टार्ट हो गई। ठीक है, तो इंसान क्या हुआ, इंसान बाहर निकल के आया, यानी कि वो पहले गुफाओं में रहता था, फिर वो बाहर रहने, थोड़ा सा बाहर जाके रहने लग गया गुफाओं से। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है, दस हज़ार एक लाख साल पहले तक बढ़ा हुआ था मध्य पैलियोलिथिक या चालीस, इसको याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऐसे सन दिए हुए हैं। ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए, सोन और निकटवर्ती बेलन घाटी, मिर्ज़ापुर यूपी, लोअर पैलियोलिथिक यानी कि निचला पूरा पाषाण से न पाषाण तक की कलाकृतियों का एक क्रम प्रदान करती है। अगर आपको पूरे पाषाण युग की, जिसमें तीनों पार्ट कवर हों, जिसमें लोअर है, मिडल है, अपर है, ठीक है, तीनों पार्ट कवर होते हों पूरा पाषाण युग के, तो उस समय की जो कलाकृतियां हैं वो एक क्रम में प्रदान की गई हैं, पर किस जगह पे है, वो है बेलन घाटी मिर्ज़ापुर यूपी के अंदर। ठीक है, आपको वहाँ पे पूरे पाषाण युग की ढाई लाख से दस हज़ार के बीच में, जो ईसा पूर्व के बीच में जो जो कलाकृति थी, आपको पूरी लाइन वाइज जो क्रम वाइज वो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। भीमबेटका पहाड़ी के पास आसपास मध्य भारत में नर्मदा नदी पर होशंगाबाद के पास गुफाओं और रॉक आश्रयों, रॉक आश्रय होते हैं रॉक शेल्टर इनकी गुफाएं, ठीक है, ने पैलियोलिथिक यानी कि पूरा पाषाण निवास स्थान के पास उपज प्राप्त की। अब देखिए यहाँ पे क्या था कि जो इंसान था वो कहाँ रहता था, वो रहता था भीमबेटका की पहाड़ियों के पास, जो नर्मदा नदी थी वहाँ पे उसके पास गुफाओं में वो इंसान जो रहता था। ठीक है, अगर हम इस, इस जगह पे जाए तो हमें उस टाइम के इंसान के जो है वो उपकरण दिखाई देते हैं, तो उसका प्रमाण वहाँ पे मिलता है। भीमबेटका में क्या है कि देखिए गुफाओं के अंदर क्या है, पेंटिंग्स की गई थी, इतने अच्छे रंग वहाँ पे इस्तेमाल किए गए थे कि इतने हज़ारों साल पहले के रंग आज भी वहाँ पे मौजूद हैं, इतना अच्छा पेंट था वहाँ पे। ठीक है, तो देखिए नर्मदा के पास भीमबेटका में गुफाओं से रॉक आश्रयों, यानी कि यहाँ पे गुफाओं की बात की जा रही है, जहाँ पे रॉक शेल्टर जहाँ पे इंसान रहता था गुफाओं के अंदर की एक श्रृंखला की खुदाई की गई। यानी कि जो नर्मदा नदी है उसके बाद जो भीमबेटका है मध्य प्रदेश भोपाल में, ठीक है, जो भीमबेटका है वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे जो गुफाएँ हैं उसकी एक श्रृंखला की खुदाई की गई, जिसमें क्या है उस समय के मानव की जो जो उस समय की जो मानव वहाँ पे रहता था उसके बारे में पता चलता है। यहाँ पे मध्य पाषाण युग के दौरान होमो इरेक्टस विकसित हुआ। अब मैंने आपको बताया ना अभी होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस कौन था? जो सबसे पहले दो पैरों पे चलने वाला व्यक्ति था, उसकी प्रजाति को होमो इरेक्टस कहा गया। ऊपरी पूरा पाषाण संस्कृति हिम युग के अंतिम चरण से संबंधित है। अब देखिए बात करते हैं यहाँ पे अपर पैलेोलिथिक यानी कि ऊपरी पूरा पाषाण संस्कृति की। ये हिम युग का अंतिम चरण था, यानी कि ये आइस एज का अंतिम चरण था, क्योंकि देखिए ठंड कम होने लग गई, गर्मी थोड़ी सी आने लगी, मौसम में चेंज होने लग गया, तो ये उसका अंतिम चरण माना जाने लग गया। यह संस्कृति उद्योगों में उपस्थिति और होमोसेपियंस या आधुनिक आदमी के द्वारा चिन्हित है। अब देखिए इसमें क्या है, इस संस्कृति में यहाँ पे होमो सेपियंस है और या यहाँ पे आधुनिक मानव है, ठीक है। होमोसेपियंस मतलब क्या है, आधुनिक मानव, ठीक है। तो सिंपल से यहाँ पे बात करते हैं कि पूरा पाषाण युग में क्या था, आग की खोज हो चुकी है यहाँ पे, यहाँ पे आइस एज था, ठीक है। इस समय क्या था, होमोसेपियंस जो है व्यक्ति था वो कहाँ पे सबसे पहले आया था, अफ्रीका में, उसकी प्रजाति का नाम क्या था, निग्रेट। तो आइए अब बात करते हैं मध्य पाषाण युग की। ये था दस हज़ार से चार हज़ार ईसा पूर्व। देखिए दस हज़ार ईसा पूर्व के आसपास बड़े बदलाव दिखाई देने लग गए थे, लेकिन लगता था कि मध्य पाषाण युग का आरंभ लगभग नौ हज़ार ईसा पूर्व और आठ हज़ार ईसा पूर्व में हिम युग के साथ हुआ था और चार हज़ार ईसा पूर्व तक कुछ स्थानों पर जारी रहा था। अब देखिए ऐसा है कि इन्होंने यहाँ पे डेट दे रखी है दस हज़ार ईसा पूर्व से चार हज़ार तक, पर कहते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे बदलाव देखे गए। ऐसा लगता है कि जो मध्य पाषाण युग था उसका आरंभ जो था वो नौ हज़ार से या आठ हज़ार से माना जाता था। अब देखिए यहाँ पे लिखा है दस हज़ार, पर इनका मानना ये है कि ऐसा लगता है कि नौ दस हज़ार में नहीं हुआ था, ये दस नौ हज़ार या आठ हज़ार में हुआ था, ठीक है, जो चार हज़ार तक रहा था। अब देखिए कुछ बुक्स में नौ हज़ार है, कुछ में आठ हज़ार भी है, कुछ में दस हज़ार भी है, तो गलत कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे ऐसा है कि मान लीजिए कि भारत के किसी साउथ इंडिया में बात करें तो मान लीजिए कि वहाँ पे किसी समय में कोई खुदाई हुई तो वो तो वही डेट लिखेंगे वहाँ पे, ठीक है। दूसरी जगह पे मान लीजिए कुछ और आ, कितने समय में हुई तो वहाँ पे वो डेट लिखेंगे, तो डेट सारी सही है, बस ये है कि जब जब खुदाई होती गई वो उस समय को ऐड करते गए, तो इसलिए जगह जगह की जो पब्लिकेशन है, जो जगह जगह की जो देखिए जो बुक्स हैं उसमें अलग अलग डेट्स जो पाई जाती हैं, ठीक है।
इस युग में जलवायु परिवर्तन ने जीव और मानव को नए क्षेत्रों में जाने को संभव बनाया। तब से जलवायु में बड़े बदलाव नहीं हुए। अब देखिए ऐसा था कि पहले क्या था, हिमयुग था, इंसान गुफाओं के अंदर रहता था, ठंड बहुत ज़्यादा थी इसलिए वो बाहर नहीं आता था, ठीक है। यहाँ पे क्या था, हिमयुग यानी कि आइस एज ख़त्म होने शुरू ख़त्म होने लग गई और साथ में क्या था, गर्मी थोड़ी सी बढ़ने लग गई, तो जिससे क्या था, इंसान गुफाओं से बाहर निकलने लगा तो और वो नए नए क्षेत्रों में जाने लग गया, ठीक है। अब देखिए उस समय क्या था कि जलवायु में बड़े परिवर्तन नहीं देखे गए। अब आप ये देखिए कि इस ज़माने में हम फोर जी के ज़माने में रह रहे हैं, आप देखिए कि उस समय का वो जो वो समय था जब कुछ भी तरक्की नहीं थी, जब बिल्कुल बेसिक से शुरुआत थी, ठीक है, कि तब वो माहौल कैसा होता होगा, आप ये सोच के देखना, ठीक है। जब कुछ भी नहीं था तो कितनी तरक्की है की है, ठीक है। देखिए मध्य पाषाण युग को कुछ कलाकृतियों के आकार में कमी और ज्यामितिक माइक्रोलिथ के उच्च अनुपात की उपस्थिति के साथ पुरातात्विक दृष्टिकोण से अच्छी तरह से स्थापित टूल प्रकारों के आकार में कमी की विशेषता है। अब देखिए मध्य पाषाण युग में क्या था, यहाँ पे क्या है कि कलाकृतियों के आकार में कमी, यहाँ पे क्या है देखिए पहले क्या था, पूरा पाषाण युग में जो पत्थर के हथियार बनाए जाते थे वो रफ टूल थे, यानी कि उनकी कोई शेप नहीं थी, कोई कुछ नहीं था। पर जब मध्य पाषाण युग आया, इंसान में थोड़ी सी वो दिमाग उसका विकसित होने लग गया, फिर उसने हथियार छोटे बनाने शुरू कर दिए, उसको तीखा कर दिया, ठीक है, तो उसने काफ़ी शेप देने लग गया अपने औजारों को। पहले कोई शेप नहीं थी, अब वो शेप देने लग गया। माइक्रोलिथ, माइक्रोलिथ का क्या मतलब है, माइक्रो मैंने होता है छोटा, लिथ मतलब होता है पत्थर, यानी कि छोटा पत्थर। पहली बार अठारह सौ सड़सठ यानी कि 1867 में सी एल कलाइल द्वारा विंध्यन रॉक शेल्टर में खोजा गया। उस युग के चरित्रिक उपकरण हैं जिनमें पत्थर से बने नुकीले अर्धचक्राकार ब्लेड, स्क्रैपर्स आदि शामिल हैं। अब देखिए माइक्रोलिथ जो है वो छोटे छोटे पत्थर है, इसकी खोज पहली बार कब हुई थी, अठारह सौ सतासठ में, ठीक है। किसने की थी? सी एल कलाइल ने, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि माइक्रोलिथ यानी कि जो छोटा जो पत्थर है, ठीक है, उसकी खोज सबसे पहले मध्य पाषाण युग में किसने की थी, ठीक है, और कब की थी, अठारह सौ सतासठ में एस कलाइल ने, ठीक है। इसमें क्या मिला था, इसमें मिला था जो पत्थर से बने जो हथियार थे वो नुकीले थे, अर्ध अर्ध। तो बात करते हैं यहाँ पे जीवन शैली की। अब देखिए जीवन शैली उस समय के लोग कैसे रहते थे। देखिए मानव सामाजिक विकास के शिकार सभा खानाबदोश देहाती चरणों का प्रतिनिधित्व करती है, क्योंकि लोग शिकार और भोजन सभा पर रहते थे। बाद के स्तर पर जानवर पालतू को भी पाल लिया। देखिए यहाँ पे क्या है कि पहले इंसान क्या था, शुरुआती चरण में वो खाना बदोश यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पर वो रहते थे, ठीक है। बाद में जिन जानवरों का शिकार करते थे फिर उन्होंने उन्हें पालना शुरू कर दिया, ठीक है। उसके बाद इस उम्र के लोगों ने आठ हज़ार ईसा पूर्व के रूप में अपने विशेष अनुकूलन को प्राप्त किया जो दोनों यूरोप और अफ्रीका के साथ मेल खाता है। देखिए यहाँ पे क्या है कि आठ हज़ार ईसा पूर्व, जो यहाँ पे भारत में आठ हज़ार ईसा पूर्व का जो काल था वो अफ्रीका और यूरोप के साथ मैच जो मेल खाता है। इस युग के अंतिम चरण में प्लेन खेती को देखा गया। पूरा पाषाण युग में लोगों की धार्मिक प्रथाओं के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती, लेकिन मध्य पाषाण युग के साथ उनके बारे में पुरातात्विक जानकारी उपलब्ध हो जाती है। दफन और रॉक पेंटिंग हमें धार्मिक प्रथाओं के डेवलपमेंट के बारे में या विकास के बारे में विचार देते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या था कि जब पूरा पाषाण युग था वहाँ पे इंसान के धर्म के बारे में कुछ भी यहाँ पे नहीं था, परंतु जब मध्य पाषाण युग आया तब क्या था, तब इसके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी मिलने लग गई उसकी धार्मिक प्रथाओं के बारे में। क्योंकि देखिए जब वो जब उसने जब जब वो गुफाओं में रहता था तो उसने पेंटिंग्स की थी, ठीक है। पेंटिंग से साफ पता चलता है कि वो थोड़ी सी धार्मिक प्रथाओं में भी भाग लेने लग गया, जबकि पूरा।